Hello friends, welcome to my channel trade with pride. देखते हैं मार्केट कल कहाँ मूवमेंट कर सकता है और कौन से स्टॉक्स हम लोग ट्रेड कर सकते हैं। तो देखते हैं कल bank nifty का एक्सपायरी भी है, तो bank nifty देखते हैं पहले। bank nifty दिखने में तो अभी इंटरेस्टिंग लग रहा है और हो सकता है कि अप मूव और दे, लेकिन अगर इस bank nifty फ्लैट ओपन होके इस रेंज को फिर से तोड़ेगा, वो forty seven thousand one hundred one twenty फिर से तोड़ेगा, अगर फ्लैट ओपन होके थोड़ा सा टाइम स्पेंड करके फिर से तोड़ेगा, देन हम लोग को मूवमेंट मिल सकता है फोर्टी सेवन थ्री हंड्रेड तक जा सकता है। और इसके नीचे आने से फोर्टी सिक्स एट हंड्रेड के नीचे आने से थोड़ा सा बेरिश हो सकता है और लेकिन हम लोग को ये सवाल ये वाला लेवल तक मिल सकता है, forty six four hundred five hundred level तक मिल सकता है। मैं वरीड क्यों हूँ, क्योंकि मुझे मतलब कन्विक्शन क्यों नहीं मिल रहा अपसाइड में, nifty का चार्ट थोड़ा सा मुझे कन्विक्शन नहीं दे रहा है। कल आज पहले bank nifty देख लेते हैं, फिर nifty का बात करते हैं। कल अगर फिर बहुत बड़ा गैप अप हो गया, बहुत बड़ा गैप अप होने से फोर्टी सेवन फोर हंड्रेड के आसपास गैप अप हो गया, तब हो सकता है कि मार्केट में एक पहले प्रॉफिट बुकिंग आए, देन मार्केट साइडवेज होके प्रॉफिट बुकिंग आके बहुत बड़ा गैप अप हो गया, प्रॉफिट बुकिंग साइडवेज रह के क्लोजिंग कर दे, ठीक है। और अगर बहुत बड़ा गैप डाउन दे दिया तो मार्केट नेगेटिव हो जाएगा। इसके नीचे गैप डाउन देने से, बहुत बड़ा गैप डाउन नहीं देना चाहिए कल, देने से नेगेटिव हो जाएगा, देन मार्केट उसके बाद अच्छा खासा फॉल कर सकता है। बहुत बड़ा गैप अप में हो सकता है थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आके आ, फिर थोड़ा साइडवेज रह के साइडवेज रह के फिर थोड़ा सा मूव कर सकता है। और फ्लैट ओपन होने के बाद पहले तो हम लोग का वो बायसनेस पॉजिटिव की तरफ रहेगा, फ्लैट ओपन होने के बाद पॉजिटिव की तरफ ही रहेगा, लेकिन इसको अगर ब्रेक करता है या फिर अगर ओपन होकर थोड़ा सा प्राइस एक्शन बना के देन ब्रेक करता है नीचे की तरफ, तब हम लोग का अच्छा खासा एक डाउन साइड मूवमेंट भी मिल सकता है, क्योंकि nifty कंटिन्यूसली अप मूव जा रहा है और उतना एक आज थोड़ा सा एटलीस्ट हेल्दी बना है nifty, देख लेते हैं हेल्दी थोड़ा सा बनाया आज, लेकिन फिर भी मुझे कन्विक्शन नहीं मिल रहा है, क्योंकि इसको अगर तोड़ना था तो एक बिग बार कैंडल से तोड़ के इसको बाद में वहाँ पर साइडवेज होना था। अभी यहीं पर ये टाइम स्पेंड कर रहा है तो फिर मुझे नहीं लगता कि इतना ज़्यादा कन्विक्शन है। अगर लोगों का लाइफ हाई के ऊपर होता है तो एक बार जाना चाहिए था, अच्छा कैंडल बनाना चाहिए था, आज दो सौ ढाई सौ ऐसे क्रॉस कर देना चाहिए था, जो भी है। और मैंने आज जो मेरा कम्युनिटी पोस्ट में जाके देखना, मैंने दिया था twenty two thousand two twenty two, two twenty से टू फिफ्टी तक का मुझे रेजिस्टेंस लग रहा था, लेकिन वहाँ पर पहुँचा ही नहीं है। तो कल हो सकता है गैप अप दे, अगर कल nifty गैप अप दे तो गैप अप देने से हो सकता है कि स्लाइड शुरू हो जाए। मुझे अगर मैं डेली चार्ट में दिखाऊँ तो मुझे कल कुछ इस तरह का कैंडल हो सकता है, कल हो सकता है कुछ इस तरह का कैंडल बनाए nifty, इस तरह का कुछ कैंडल बनाए, ये वाला टाइप का कैंडल बनाए, इस टाइप का कुछ कैंडल बनाए, या फिर पूरा ऐसा वाला कैंडल बनाए, ये वाला, या फिर ऐसा रेड ऐसा टाइप का, ऐसा टाइप का होगा। कल ये दोनों कैंडल में से एक टाइप का कैंडल बनना चाहिए।
कल मुझे नहीं लगता कुछ मतलब अप मूव, बड़ा वाला अप मूव देखने को मिलेगा, क्योंकि जो अप मूव हुआ आज, इसको अगर आज मूव करना था थोड़ा ऊपर जाके, हाँ स्टॉप लॉस हिट होता मेरा, ठीक है, मेरा स्टॉप लॉस से मार्केट कोई लेना देना नहीं है, लेकिन अगर थोड़ा आज इस एक कैंडल अगर थोड़ा और बड़ा होता 300, 250 यहाँ तक होता, तो फिर मेरा एक कन्विक्शन होता कि चलो ठीक है बायर स्ट्रॉन्ग है, बायर्स मार्केट को लेके जा रहा है। लेकिन बायर स्ट्रॉन्ग है इस रेंज पे 3-4 दिन से ट्रेड कर रहा है, तो हो सकता है कि ऐसा टाइप का बड़ा वाला रेड कैंडल बनाए या फिर एकदम कंप्लीट साइडवेज हो जाए कल। और लोग अभी बायसनेस पूरा पॉजिटिव की तरफ है, तो हो सकता है कल एक बड़ा वाला रेड कैंडल भी बना सकता है मार्केट। इस साइकोलॉजी पॉइंट से कुछ जो इंपॉर्टेंट होता है ट्रेडिंग के वक्त, आप देखते हैं फिर 15 मिनट में कैसे हम लोग इसको ट्रेड कर सकते हैं। अगर सेम bank nifty की तरह फ्लैट ओपन होके इस रेंज को तोड़ता है, फिर से वन टू हंड्रेड टू ट्वेंटी ऐसा तोड़ता है, तो हम लोग को मिल सकता है 300 लेवल तक का मूव मिल सकता है, इस लेवल तक का मूव मिल सकता है। और अगर बहुत बड़ा गैप डाउन दे दे तो फिर हम लोग का फिर से ये बेरिश बन जाएगा, बहुत बड़ा गैप अप हो जाएगा, तो हो सकता है स्टार्टिंग में सेलिंग आ जाए, मतलब पहले, पहले फर्स्ट हाफ में थोड़ा 15-20 मिनट आधा घंटा सेलिंग आ जाए, देन वो करके थोड़ा सा साइडवेज रह के देन अपसाइड मूव करके फिर ओपनिंग के आसपास जाके क्लोज करे, ऐसा टाइप का कुछ हो सकता है। तो बहुत बड़ा गैप डाउन में कल गैप डाउन बहुत बड़ा खुलने से मार्केट बेरिश बन जाएगा, और अगर गैप अप होता है बहुत बड़ा तो फिर, फिर पहले सेलिंग आएगा, देन फिर हो सकता है बाइंग आ जाए लास्ट में सेकंड हाफ में। और अगर फ्लैट ओपन होता है तो बायसनेस तो बुलिश ही है, क्योंकि चार्ट बुलिश दिख रहा है, लेकिन मेरा वो पर्सनल है कि मैं जो साइकोलॉजी देखता हूँ उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि कल हो सकता है एक बड़ा रेड कैंडल बनाए या बहुत कंप्लीटली साइडवेज हो जाए। अभी देखते हैं कुछ स्टॉक्स देखते हैं। डीएलएफ, डीएलएफ का आपको देखना है बाइंग साइड में, इसके नीचे गैप डाउन नहीं होना चाहिए, इसके नीचे गैप डाउन 860 के नीचे गैप डाउन नहीं होना चाहिए, इसके नीचे गैप डाउन ना हो, इस रेंज पे ओपन हो और देन 865, 66 को तोड़े, मतलब इस रेंज में ओपन होना चाहिए और देन इसको तोड़े, देन आपका 4 से 5 रुपये स्टॉप लॉस रहेगा और वन इस टू मिनिमम आपका टारगेट रहेगा। फ्लैट ओपन होके इसके नीचे गैप अप, गैप इसके बीच में ओपन होना पड़ेगा, आप इसको ध्यान रखने से बीच में ओपन होने से आप करना। और मुथूट फाइनेंस, मुथूट फाइनेंस भी सेम, अगर इसके ये सेलिंग के लिए देखना आपको इस रेंज के बीच में अगर ओपन होता है thirty four, thirteen forty four, thirteen forty five इस रेंज से आपका थर्टीन, थर्टी फाइव, थर्टी सिक्स के रेंज में ओपन होता है, फ्लैट ओपन होके इसको तोड़ता है, नीचे के रेंज को तोड़ता है, 35, 36 तोड़ता है, देन आपका पाँच से छः, छः सात रुपये स्टॉप लॉस रहेगा, देन वन टू आपका मिनिमम टारगेट होना चाहिए। और आपका इसके बाद है, इसके बाद आता है जायडस लाइफ। जायडस लाइफ में भी सेम आपको इस सेलिंग साइड में देखना है आपको, अगर ये इसको नहीं ऊपर नहीं होना चाहिए, 900 से आपका 890 के बीच में ओपन होना चाहिए, देन इसको आपका 890 तोड़ते तोड़ने से आप इसे 4 से 5 रुपये स्टॉप लॉस रखना है, वन टू आपका टारगेट रहेगा। इसके बीच में ओपन होना चाहिए, इसके बीच में ऊपर ओपन होगा तो आप मत करना।
और, और इसके ऊपर भी नहीं जाना चाहिए, जब ऊपर का रेंज है तो ऊपर तक नहीं जाना चाहिए। टेक महिंद्रा, टेक महिंद्रा पर बाइंग साइड में देख सकते हो, टेक महिंद्रा का बाइंग साइड में आपका हो जाएगा, इसके नीचे गैप डाउन नहीं देना चाहिए, थर्टीन फिफ्टीन, थर्टीन फिफ्टीन से थर्टीन ट्वेंटी फाइव के बीच में ओपन होना चाहिए। देन थर्टीन ट्वेंटी फाइव तोड़ने से आपका आठ से नौ रुपये स्टॉप लॉस रहेगा और वन टू आपका मिनिमम टारगेट होना चाहिए। और इसके बाद पावर ग्रिड, पावर ग्रिड में भी आपको बाइंग साइड ही देखना है, बाइंग साइड देखना है, बाइंग साइड इसमें भी सेम आपका इसके नीचे टू एट्टी सिक्स से टू एट्टी नाइन नाइन्टी के बीच में ओपन होना चाहिए। देन टू एट्टी नाइन तोड़ते ही आपको एक से दो रुपये स्टॉप लॉस रहेगा और वन से टू आप लोग का मिनिमम टारगेट रहेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो video like and share friends, और कल मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, थैंक यू और अपना ख्याल रखना।